दोस्तों, आप मोबाइल को बहुत कम यूज़ करते हैं, कुछ टाइम यूट्यूब पर वीडियोस देखते हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक यूज़ करते हैं, इसके बावजूद बहुत ही जल्दी आपके मोबाइल की बैटरी ख़त्म हो जाती है। अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपने बिल्कुल सही वीडियो ओपन किया है। इस वीडियो में मैं आपको मोबाइल की दो ऐसी सीक्रेट सेटिंग्स के बारे में बताऊंगा जिसकी मदद से आपके मोबाइल की बैटरी पूरे तीन दिन तक चलेगी। जी हाँ दोस्तों, आपको सिर्फ दो सेटिंग करना है, कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं करना है, आपके मोबाइल की बैटरी दो से तीन दिन तक चलेगी। तो अगर आप इस सेटिंग को सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले यार वीडियो को लाइक कर दो, अभी के अभी लाइक बटन को दबा दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर चैनल पर नए हो, इसी तरह की वीडियोस देखना चाहते हो तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करो ताकि जैसे ही मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग्स में और यहां पर आपको देखना है बैटरी वाली सेटिंग कहाँ है आपके phone में। मेरे phone में ये रही बैटरी वाली सेटिंग। अगर आपको ऊपर नहीं मिलती है तो ऊपर सर्च बॉक्स में आप सर्च भी कर सकते हैं बैटरी। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके मोबाइल में बैटरी की सेटिंग आपके सामने आ जाएगी और यहीं पर आपको ये सेटिंग मिल जाएगी। तो मैं ओपन करता हूं यहां से बैटरी की सेटिंग को, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हैं मेरे phone में यहाँ पर सड़सठ परसेंट चार्जिंग है और यहाँ पर टाइमिंग दिखा रहा है कि ये चौदह घंटे उनतीस मिनट चलेगी, ठीक है। तो अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर जो चौदह घंटे दिखा रहा है तो ये और चार पाँच घंटे टाइमिंग बढ़ जाए, मेरी बैटरी और चार पाँच घंटे ज़्यादा चले, तो इसके लिए यहाँ पर आपको सिर्फ एक सेटिंग करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पावर सेविंग मोड, आपको इस सेटिंग को ऑन करना है। ये सेटिंग ऑन करने के बाद दोस्तों आपकी मोबाइल की बैटरी चार पाँच घंटे और ज़्यादा चलेगी। अभी टाइमिंग यहाँ पर अपडेट नहीं हुआ है तो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको अपडेट टाइमिंग दिखाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर अठारह घंटे चौदह मिनट अब मेरे मोबाइल की बैटरी चलेगी। मैं बैक आता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर टाइमिंग अपडेट हो चुका है। तो इस तरह से आप एक सेटिंग की मदद से अपने मोबाइल की बैटरी को चार पाँच घंटे और ज़्यादा यूज़ कर पाएंगे। आपको एक सेटिंग करना है। अब बात करते हैं दोस्तों दूसरी सेटिंग की। तो दूसरी सेटिंग भी आपको यहीं मिल जाएगी और ये सेटिंग की मदद से दोस्तों आप अपने मोबाइल की बैटरी को तीन दिन से भी ज़्यादा तक यूज़ कर पाएंगे। आपके मोबाइल की बैटरी तीन दिन से भी ज़्यादा चलेगी। जी हाँ दोस्तों, तो ये सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पर पावर सेविंग मोड, ये सेटिंग जो हमने ऑन की है इसे ही आपको ओपन करना है। इसे ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, पहले आप ये सेटिंग को ऑफ कर दीजिए। जैसे ही आप ये सेटिंग ऑफ करेंगे तो नीचे यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, limit apps and home screen. ये सेटिंग को ऑन करने के बाद दोस्तों आप अपने मोबाइल की बैटरी को दो दिन तीन दिन से भी ज़्यादा यूज़ कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये सेटिंग को मैं जैसे ही ऑन करूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर टाइमिंग अपडेट हो चुका है। अभी यहाँ पर क्या टाइमिंग दिखा रहा है, सत्रह घंटे बयालीस मिनट। तो मैं ये सेटिंग ऑन करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर क्या टाइमिंग दिखा रहा है, दो दिन आठ घंटे। अभी सिर्फ पैंसठ परसेंट चार्जिंग है मेरे phone में और मेरी बैटरी चलेगी दो दिन आठ घंटे। तो है ना दोस्तों कमाल की सेटिंग। ये सेटिंग अभी सिर्फ मैंने ऑन किया है, ये मेरे मोबाइल पर अप्लाई नहीं हुई है। अप्लाई करने के लिए आपको ये सेटिंग को ऑन करना है। जैसे ही मैं ये सेटिंग ऑन करूंगा तो ये सेटिंग मेरे मोबाइल पर अप्लाई हो जाएगी और मेरे मोबाइल की बैटरी दोस्तों आप देख सकते हैं पैंसठ परसेंट बैटरी जो चलेगी दो दिन आठ घंटे। अगर ये पूरी हंड्रेड परसेंट रहेगी तो दोस्तों ये तीन दिन से भी ज्यादा चलेगी। तो ये काफी यूजफुल सेटिंग है। लेकिन यहाँ पर कुछ कंडीशन है ये सेटिंग के। जैसे ही मैंने ये सेटिंग को अप्लाई किया तो आप देखेंगे मेरे मोबाइल पर ब्लैक थीम अप्लाई हो चुकी है और यहाँ पर सिर्फ आठ एप्लीकेशन दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर ये चार नीचे की एप्लीकेशन आप चेंज कर सकते हैं और अपने पसंद के मुताबिक यहाँ पर एप्लीकेशन गेम को ऐड कर सकते हैं जो आप यूज करते हैं, और आप उन्हें यूज करके अपने मोबाइल की बैटरी को दो दिन तीन दिन तक यूज कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, ये सेटिंग उन लोगों के लिए है जो लोग अपने मोबाइल में सिर्फ यूट्यूब पर वीडियोस देखते हैं कुछ टाइम के लिए, फेसबुक, व्हाट्सअप, Instagram यूज़ करते हैं। तो वो लोग अगर ये सेटिंग को यूज़ करेंगे तो उनकी बैटरी काफ़ी लंबे समय तक चलेगी, दो दिन तीन दिन तक चलेगी। लेकिन जो लोग दिन रात अपने मोबाइल में गेम खेलते हैं, मूवी देखते हैं, तो वो लोग भी ये सेटिंग यूज़ करेंगे तो बैटरी दो तीन दिन तक तो नहीं चलेगी, लेकिन कुछ टाइम बढ़ जाएगा। ठीक है, यहाँ पर एप्लीकेशन ऐड कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करना है और आपको एडिट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आप एप्लीकेशन को हटा भी सकते हैं और यहाँ पर आप अपनी पसंद के मुताबिक एप्लीकेशन को ऐड कर सकते हैं। जैसे कि प्लस के आइकॉन पर मैंने क्लिक किया, यहाँ पर मैं क्रोम ब्राउजर को ओपन करना चाहता हूँ तो यहाँ पर क्रोम ब्राउजर को मैंने ऐड कर दिया। यहाँ पर अगर आपको दूसरी एप्लीकेशन जैसे कि हम व्हाट्सअप ऐड कर देते हैं, इस तरह से यहाँ पर हम यूट्यूब ऐड करते हैं और इसी तरह से यहाँ पर हम फेसबुक को ऐड करके यहाँ पर डन कर देते हैं। तो ये एप्लीकेशन यहाँ पर ऐड हो जाएगी और यहाँ से मैं इन्हें ओपन करके यूज कर पाऊंगा। तो ये दूसरी सेटिंग की मदद से दोस्तों आप अपने मोबाइल की बैटरी को दो दिन तीन दिन तक यूज कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, व्हाट्सएप फेसबुक पर ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को इन सेटिंग के बारे में पता चल जाए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक कमेंट करो यार, एक कमेंट करके जरूर बताओ ये सेटिंग आपको मिली या नहीं और ये सेटिंग आपको कैसी लगी, मुझे कमेंट करके जरूर बताना। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.